नमस्कार मेरतन सेन भारती आज हम बात करेंगे एक ऐसे पोर्टल के बारे में जहां अगर आप किसी आफिस में काम कर रहे हैं और आप अपने सिनियर से प्रिसान हैं तो आप जो है उस एप पर यानि कि उस पोर्टल पर जाकर आप अपनी सिकायद दर्ज करवा सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके बाउस आपको काम से निकालने की धमकी दे रहे हैं या फिर आपको परताडित किया जा रहा है तो आपको ज़्यादा परिसान होने की जरूरत नहीं है आप अपनी सिकायद कंपनी के खिलाब दर्ज करवा सकते हैं अगर कोई करमचारी कंपनी के रवईये से प्रसान है या फिर उससे प्रसान किया जा रहा है तो बह अपनी सिकायत भारत सरकार दुआरा सुरू किये समाधान पोटल के माध्यम से आउनलाइन दर्ज करबा सकता है कई बार इस तरह की सिकायतें सामने आती है जिसमें की करमचारियों को उनके दब्तर में परिसान किया जा रहा है लेकिन उवे परिवार का भरन पोशन कैसे करेंगे इस बात से डर से अपनी सिकायत नहीं कर पाते हैं कई बार तो इस तरह की सिती भी देखने को मिलती है कि कमपनी किसी करमचारी को बिना किसी नोटिस के भी नौकरी से निकाल देता है जिसके कारण उस करमचारी के सामने आर्थिक संकेट की सिती उत्पन हो जाती है इन सब इस सितियों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार की स प्रेसान है और सिकायत दर्ज करवाना चाहता है तो उबह सिकायत दर्ज करवा सकता है सरकार की तरफ से जारी अब्रेट में यह भी बताया गया है कि अगर आप किसी कंपनी में काम करते थे जहां से आपको हटा दिया गया है या फिर उस कंपनी से अचानक से हटाने का जारी कर दिया गया या इस छटनी से आप संतूष्ट नहीं है तो ऐसी सिती में आप समधान labor.gov.in पर जाकर सिकायद दर्ज करवा सकते हैं बारसरकार के ट्वीटल हैंडल पर जारी ट्वीट में लिखा गया है कि अगर आपको अपने नियोकता से कोई सिकायद या फिर परिसानी है तो समधान पोटल पर जाकर अपनी सिकायद दर्ज करवाएं साथे साथ जारी ट्वीट में एक इमेज भी पोस्ट किया गया है जिसमें यह लिखा हुआ है कि कोई भी कामगार अपनी बर्खास्तगी छटनी और किसी परकार से सेवा समाक्ती के मामले में समझा होता अधिकारी के सामक्ष सीधे मामले को उठा सकता है तो चलिए अब जान लेते हैं कि किस तरह से सिकायद दर्ज करवाएं सिकायद दर्ज करवाने के लिए सबसे पहले आपको स्रम मंत्राले की तरफ से जारी वेबसाइट समधान.labor.gov.in पर जाना होगा यहाँ पर आपको पोटल पे साइन इन करना होगा इसके बाद आपको अपना मोवाइल नंबर 35 करवाना होगा अब इस पोटल पर आपको अपनी सिकायद दर्ज करने के लिए फॉर्म दिख जाएगा जिसे आप बहुत ही आसान तरीके से भर सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं इस परक्रिया पूरी होने के बाद आप अपनी सिकायद दर्ज कर ली गई है यानि कि जब आप उसे सेव करके सेंड करेंगे इसका मतलब हुआ कि आपकी सिकायद जो है उस पोटल के माध्यम से दर्ज की गई अब आप अपनी डिप्यूट आईडी के जर्ये आपकी सिकायद को देख सकते हैं यानि कि आपने जो सिकायद दर्ज की है उसकी क्या बरतमान में सिति है कहां तक इसकी बात पहुँची है इसको आप आउनलाइन माध्यम से देख सकते हैं तो इसकी आखरे स्थिति भी जान सकते हैं तो ये था क्रमचारियों को लेकर एक सुविधा जो कि समाधान पोट्रल के माध्यम से शरम मंत्रालाई की तरफ से जारे किया गया है जो कि क्रमचारियों को ध्यान में रह कर किया गया ताकि उन्हें जो है तो इस पोट्रल के माध्यम से भी अपनी सिकायत दर्ज करवा सकते हैं पुरोना काल के दरवान इस तरह के मामले सबसे साधा देखने को मिले हैं तो यही समाधान पोट्रल से जुड़ीवी जार्मकारी बिहार और बिहार से जुड़ीवी और वियर्चेंग खबरों के लिए बन रहे हमारे चैनल के साथ मुझे दिजिए जाज़त धन्दबाद